तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक निवेदन कर लूँ। निवेदन यह है कि यदि आप वीडियो पे क्लिक किए और आप वीडियो देखने आए हैं तो मेरे प्रिय छात्रों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहिएगा, ताकि मैं आपको वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में बताऊँगा, मतलब कि वीडियो में बताऊँगा वो सारे क्वेश्चन जो पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं और इस बार आने की संभावना है। तो कम से कम हम आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करके आप सभी के लिए प्रस्तुत करने का प्रयास किया, कम से कम वो तो जान लीजिए यार, कम से कम जानिए तो कौन कौन से आएंगे, उनको तैयार करिए। और आप लोगों को मालूम कि लगभग लगभग मेरे द्वारा बताए गए प्रश्न आते परीक्षा में, आप सभी आप जानते हैं, तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, ठीक है। और ये आपका सेमेस्टर फिफ्थ है, थर्ड ईयर है, यानी कि तृतीय वर्ष, बी तृतीय वर्ष, सेमेस्टर आपका पंचम यानी कि फिफ्थ सेमेस्टर है, 2023 और 24 के सेशन का पेपर है, एजुकेशन यानी shiksha shastra, जिसका नाम है, ठीक, प्रश्न पत्र का नाम है एजुकेशनल असेसमेंट। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे इसी से संबंधित होंगे आपकी भी परीक्षा में। 75 नंबर का पूर्णांक दिखेगा और कुछ इसी प्रकार के प्रश्न दिखेंगे जो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। कुछ दिशा निर्देश जो आपको दिए जाएंगे वो पढ़ लीजिएगा। हम आते हैं मेन क्वेश्चन पे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का भैया सबसे पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे, हम क्वेश्चन पे फोकस करेंगे, ठीक है। पहला प्रश्न है कि मापन की परिभाषा लिखते हुए इसका अर्थ बताइए। ध्यान से सुनेंगे, मापन, किसी चीज़ को आपको मापना है, ठीक है, तो मापन की जो परिभाषा होती है, फिर मापन किसे कहते हैं, ठीक है, उसकी परिभाषा लिखेंगे, बस आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि ये अति लघु उत्तर का बेसिक क्वेश्चन है, तो बेसिक उत्तर लिखेंगे पूरे नंबर मिल जाएंगे। ओके, अब आप कहेंगे कि सर इसका उत्तर तो आप बता ही नहीं रहे हैं, ठीक है, तो मैं आपकी जानकारी के बता दूं, इन सभी का जो उत्तर है मैंने पूरी की पूरी पीडीएफ बना ली है जो कि महासंग्राम की है, ठीक है, shiksha shastra की, उसमें आप सभी को इन सभी प्रश्नों का लगभग लगभग उत्तर मिल जाएगा। अगर नहीं मिलेगा तो कोई बात नहीं, सिंपल सा इंटरनेट पे जाएंगे, गूगल कर लेंगे, उत्तर आपके समझ आ जाएगा, जो आपकी इच्छा आ, मतलब जो समझ में आए उत्तर वो आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तभी तो उसका उत्तर तैयार करेंगे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि एक उपलब्धि परीक्षण निर्माण के सोपान क्या है, ठीक है। ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, इसलिए इसे इग्नोर करेंगे, ठीक है। यदि आपकी परीक्षा को 5 से 6 दिन है तो इस क्वेश्चन को आप तैयार करेंगे। अगर आपकी परीक्षा जो है वो 2 से 3 दिन के, मतलब कि 2 या 3 दिन के भीतर ही होने वाली है, ठीक, कल या परसों या फिर नरसों, तो आप इस प्रश्न को इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, क्योंकि मैं आपको बता दूं, अगर मान लीजिए आपकी 5 से 6 दिन बाद परीक्षा है तो आपके पास समय मिल जाएगा, तो आप उत्तर तैयार कर लेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन होगा। लेकिन आपके पास 2 ही 3 दिन का समय है तो आप लोग वही क्वेश्चन तैयार करें जो मैं आपको बता रहा हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले, ताकि आपको भटकना ना पड़े। अगला प्रश्न है भैया कि बुद्धि का अर्थ और उसकी विशेषताएं। बुद्धि मतलब आपका जो, ठीक है, माइंड की बात हो रही है, जो आपका इंटेलिजेंस होता है, जो आपके माइंड होता है, ठीक है, वो जो बुद्धि होती है उसका क्या मतलब होता है, वो आपके अंदर होती किस लिए है, ठीक है, उसकी परिभाषा देनी है, ठीक है, या फिर अर्थ लिखना है, और उसकी विशेषता यानी कि क्या चीज़ विशेष है आपके माइंड में, आपकी बुद्धि में, उसके बारे में लिखना है, ठीक है। पॉपुलर क्वेश्चन है, ये प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है, इस बात को नोट कर लीजिएगा, ठीक है। जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ, अगर आपके पास पॉसिबल हो सके तो नोटबुक और एक पेन ले लीजिए, और जो जो मैं बता रहा हूँ वो प्रश्न आप लोग लिख लीजिए ताकि आपको एग्जाम में आपकी हेल्प मिल जाए, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है कि कि व्यक्तित्व से आप क्या समझते हैं, व्यक्तित्व की परिभाषा दीजिए या फिर व्यक्तित्व की विशेषताएं बताइए, ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। पर्सनालिटी जिसको बोलते हैं इंग्लिश में व्यक्तित्व को। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन, क्योंकि जहाँ तक मुझे एक्सपीरियंस है, जहाँ तक मुझे जानकारी है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकता है, तो इसको ज़रूर प्रिपेयर कर लीजिएगा। उत्तर मैं आपको बता ही चुका हूँ कि कहाँ पर मिलेगा। उत्तर आपको हम पीडीएफ देंगे, उसमें मिल जाएगा, अगर नहीं मिलेगा तो इंटरनेट पर ढूंढ लेंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि भैया अभिक्षमता क्या है, ठीक है। तो अभिक्षमता मतलब कि ये क्वेश्चन हमेशा नहीं रिपीट होता है, ठीक है, कभी कदार परीक्षाओं में आ जाता है। तो अगर आपके पास समय है तो इसको पढ़ें, अदरवाइज इग्नोर कर दें, ठीक है, ओके। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बता ही रखा कि बुद्धि की अर्थ और बुद्धि की विशेषताएं, बुद्धि परीक्षण से जुड़ा एक प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा, ये तो तय है, ठीक है। दो आ जाए वो अलग की बात है, लेकिन एक तो पक्का फंसेगा, श्योर है। नोट कर लीजिए, नहीं आएगा तो कमेंट में या फिर मैसेज करके गालियाँ बक दीजिएगा, और लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram व्हाट्सअप का दोनों मिल जाएगा, ठीक है। मैं बोलता हूँ वो लगभग लगभग आने की एक्सपेक्टेशन होती है, मतलब उम्मीद होती है, तभी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। बेशक जिसकी गारंटी ले लेते वो प्रश्न फंसेगा पक्का परीक्षा में आपके, ठीक है। लेकिन question paper प्रश्न पत्र का नाम जरूर मैच कर लीजिएगा आप लोग। क्रेडिट प्रणाली, ये मतलब कि हमेशा नहीं रिपीट होता है, कभी कदार आता है, मतलब कि ये टाइप का क्वेश्चन सत्तर परसेंट आने की उम्मीद है, बाकी तीस परसेंट नहीं, ठीक है। तो इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। उपलब्धि परीक्षण के उद्देश्य, ये एक परीक्षा में कई बार रिपीट हो चुका है, तो इस प्रश्न के आने की उम्मीद नाइन्टी परसेंट है, ठीक है। तो उपलब्धि किसे कहते हैं, उपलब्धि के परीक्षण के क्या-क्या उद्देश्य हैं, उसके बारे में आपको लिखना है, हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है, कि आने की उम्मीद है। मूल्यांकन गारंटी वाला क्वेश्चन है, ये हंड्रेड परसेंट फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है कि मूल्यांकन किसे कहते हैं, मूल्यांकन की परिभाषा दीजिए, मूल्यांकन की प्रकृति का वर्णन कीजिए, मूल्यांकन की विशेषताएं बताइए, ठीक है, मूल्यांकन का उद्देश्य बताइए। ऐसे विभिन्न प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं, जो कि आपको मूल्यांकन के बारे में तैयार कर लेना है, क्योंकि ये आपके शिक्षा शास्त्र जो है उसका फर्स्ट पेपर है, ठीक है, उसी से जुड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। ये मॉडल पेपर जो है बी, बी, बी ए के फिफ्थ सेमेस्टर के एजुकेशन का फर्स्ट पेपर है, क्योंकि फिफ्थ सेमेस्टर में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, आप सभी को मालूम है, तो ये फर्स्ट पेपर है एजुकेशन का, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। तो ये टॉप कैटेगरी का क्वेश्चन है। तो ये रहे कुछ आपको तैयार करना है क्वेश्चन। अब हम और भी टाइप के क्वेश्चन देख लेते हैं, चलिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भैया लिखा है कि शिक्षा के मापन और मूल्यांकन की आवश्यकता और उसके क्षेत्र का वर्णन कीजिए। मतलब जो शिक्षा होती है, ठीक है, शिक्षा में जो मापन होता है कि भैया कोई मान लीजिए इंसान है या फिर कोई बच्चा है, वो कहाँ तक मतलब कि अच्छा कर, कर रहा है। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आप BA 5thsemester में हैं, ठीक है, और आप क्लास करते हैं डेली, ठीक है, जाके कॉलेज में, और आपके पास एक समय ऐसा आएगा जब आपके टेस्ट होंगे या फिर आपके एग्जाम होंगे। तो एग्जाम में आप ये आइडिया लगाया जाए, अब एग्जाम होगा तो एग्जाम में क्वेश्चन पेपर लेगा, उसको आप सॉल्व करेंगे, उसके बाद आपकी कॉपी चेकिंग होगी, तो कॉपी चेकिंग होगी तो उसमें आपका मूल्यांकन किया जाएगा, तो पता चलेगा कि भैया शिक्षा में छात्र ने कितना अच्छा परफॉर्म किया है, ठीक है, और कितने अच्छे उस क्षेत्र के बारे में नॉलेज है उस सब क्वेश्चन के बारे में, ठीक है, और कितना नॉलेज नहीं है, ठीक है, तब उससे उसका मूल्यांकन किया जाएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, शिक्षा में मापन और मूल्यांकन की आवश्यकता और उसके क्षेत्र, तो ये बहुत ही ज़रूरी भाई, शिक्षा के क्षेत्र में मापा तो जाएगा ही, मापा तो जाएगा कि भैया बच्चा टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है, उसका एग्जाम होगा, तभी तो पता चलेगा भैया कि उसको पढ़ाया जा रहा है, कुछ आ रहा है फिर नहीं आ रहा है, ठीक है, और फिर उसका मूल्यांकन भी किया जाएगा, भैया कितना अच्छा लिखा उसके हिसाब से उसको नंबर भी दिए जाएंगे। तो पॉपुलर टॉप लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में फंसता है हमेशा, इस बार भी आने की उम्मीद है, ठीक है। अगला है कि उपलब्धि परीक्षण से आप क्या समझते हैं, एक अच्छे परीक्षण की विशेषताएं बताइए। मैंने आपको बता रखा है प्रश्न, मतलब कि फिफ्टी फिफ्टी टाइप वाला क्वेश्चन है, आ भी सकता नहीं भी आ सकता, तो आप चाहे तो इग्नोर कर सकते हैं। बुद्धि को परिभाषित कीजिए करते हुए बुद्धि के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। मैंने आपको बता रखा है, इसकी गारंटी ली है तो ये प्रश्न फंसेगा, देख लेना चाहे आप लोग परीक्षा में, श्योर है। मूल्यांकन वाला भी फंसेगा, ठीक है, और शिक्षा में मापन वाला भी फंसेगा, श्योर है। ये सब प्रश्न बेसिक वाले फंसेंगे फंसेंगे, ठीक है, तैयार जरूर करके जाएंगे, नोट कर लीजिए इसको भी, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि ग्रेडिंग प्रणाली से आप क्या समझते हैं, मार्क्स और ग्रेड के मध्य क्या अंतर है। आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि अभी तक जो बीए के छात्र थे, ठीक है, उनका रिजल्ट तो ऐसा ही आ जाता था कि भैया आपने ए, कितने सब्जेक्ट थे, तीन थे, तीन में आप लोगों को पर सब्जेक्ट कितने के नंबर का होता था, मान लीजिए छः सौ नंबर का पूर्णांक होता था, तो आपको उसमें पाँच सौ का पूर्णांक होता था, छः सौ का पूर्णांक होता था, ठीक है, पर साल का। तो उसमें आपको पता चलता है कि भैया हमने 200 नंबर प्राप्त किए, कोई कोई छात्र के 400 आ गए, किसी के साढ़े चार सौ आ गए, साढ़े तीन सौ आ गए, ऐसे आपको नंबर मिलते थे। लेकिन जब से राष्ट्रीय शिक्षा नीति ट्वेंटी ट्वेंटी आई है 2020, जब से राष्ट्रीय शिक्षा नीति नई लागू हुई है भारत में 2020 से, तब से क्या हो गया है ना, B A B S C B com के जितने भी रिजल्ट आते हैं, ठीक है, उसमें ग्रेडिंग प्रणाली अपनाई गई है, ठीक है, और साथ साथ में उसमें ठीक है, ए, मतलब कि उसमें क्या होता था पहले कि आप सभी का जो अंक है ना वो ऐसे ही नंबर के हिसाब से चलते थे, लेकिन अब मार्क्स के साथ साथ आपके ग्रेडिंग भी चलती है, ठीक है, और ग्रेडिंग के साथ साथ आपको पॉइंट भी चलते हैं, ठीक है, और उसमें एफ जी पी ए, ठीक है, सी जी पी ए, ये वाला प्रणाली अपनाया गया है। तो इससे संबंधित प्रश्न सिंपल सी बात है, आपकी परीक्षा में फंसेगा तो ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप कैटेगरी का क्वेश्चन है, नया है और लेटेस्ट क्वेश्चन है, ओके। उसके बाद कुछ क्वेश्चन आपको और देखने को मिलेंगे जिसके बारे में आपको मेन पॉइंट पे आते हैं। मेन पॉइंट है कि भैया बुद्धि मापन से आप क्या समझते हैं, शाब्दिक और अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण में अंतर बताइए, ठीक है। ध्यान रखना है कि बुद्धि परीक्षण और शाब्दिक और अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण में आपको अंतर यानी कि डिफरेंस तैयार कर लेना। बुद्धि मापन और शिक्षा मापन, ये सब कॉमन क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ और कई बार प्रश्न पत्र में ही कई बार पूछे गए हैं, तो आप लोग समझ सकते हैं कितना महत्वपूर्ण है, ठीक है। ओके, फ्रायड, फ्रायड एक प्रमुख विद्वान और प्रमुख शिक्षा शास्त्री हैं, ठीक है। तो फ्रायड के सिद्धांत का वर्णन कीजिए, यानी कि फ्रायड के शिक्षा संबंधी सिद्धांत क्या हैं। फ्रायड जो प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने शिक्षा के बारे में अपने सिद्धांत क्या बताए, उन सिद्धांतों के बारे में आपको डिटेल में लिखना, वर्णन करना है। क्वेश्चन का मतलब ये है। तो कुल मिला के कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो तैयार कर लेंगे तो हो सकता आ ही जाए, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी किसे कहते हैं, कि व्हाट इज पर्सनालिटी. व्यक्तित्व मापन की प्रमुख विधियों का वर्णन कीजिए। मान लीजिए किसी की पर्सनालिटी या फिर किसी के व्यक्तित्व के बारे में, किसी के चरित्र के बारे में, या फिर उसका जो व्यक्तित्व है, इंसानियत है, उसके बारे में अगर मापना है तो आप कैसे मापेंगे, उन विधियों के बारे में आपको बताना है कि प्रमुख विधियाँ कौन-कौन सी हो सकती है। किसी मान लीजिए आप एक छात्र हैं या हम टीचर हैं मान लीजिए, ठीक है, तो अगर आपको हमारी पर्सनालिटी को मापना हो, ठीक है, पर्सनालिटी आप हमें देखेंगे, उसके बाद कुछ हमसे, ठीक है, क्वेश्चन पूछेंगे या फिर उस तरह की कुछ बातें होंगी, तब आप हमारे व्यक्तित्व के बारे में जान पाएंगे कि हमारा व्यक्तित्व किस प्रकार का। तो आप उसे माप लेंगे कि हाँ भैया ये स्टूडेंट या फिर ये सर जो हैं इस टाइप के हैं, ठीक है, और इनका इंसानियत या फिर व्यक्तित्व पर्सनालिटी इस प्रकार की है, ठीक है, तो इस प्रकार आप न माप पाएंगे। तो उसी तरह आप पूछ रहा है कि भैया कुछ प्रमुख विधियों के बारे में बताइए, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, व्यक्तित्व से जुड़ा तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ये तो तय है, ठीक है। मापन विधियों वाले में असमंजस है, लेकिन तैयार कर लेंगे, बेटर रहेगा। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है भैया अभिक्षमता का अर्थ बताते हुए इसके प्रकार और विशेषताओं का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन नया है, परीक्षा में आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, तो आपके पास समय है तो बेशक तैयार कर लेंगे, अगर नहीं है तो बेशक इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके ओके, तो इस प्रकार का मॉडल पेपर आपकी परीक्षा में कुछ देखने को मिलेगा। यहाँ पर समाप्त हो जा रहा पूरा का पूरा मॉडल पेपर। आपकी भी परीक्षा में कुछ इसी प्रकार का मॉडल पेपर देखने को मिलेगा, उसमें कुछ इसी प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे जो कि आपको ध्यान रखना है। और मैंने जो जो प्रश्न बताए इनको जरूर आप तैयार करके जाएंगे तो आपको आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। बाकी ये 2023 और 24 के सन का पेपर है, आप लोग देख ही लिए। बाकी इसमें दिए गए ज़्यादातर जो क्वेश्चन है आप हमारे पीडीएफ में मिल जाएंगे, लेकिन वो पीडीएफ उन्हीं छात्रों को मिलेगी जो हमें व्हाट्सएप और Telegram पे मैसेज करेंगे, और व्हाट्सएप Telegram का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और बाकी जिनका नहीं मिलेगा उत्तर वो आप इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा, लगभग लगभग कम मिल ही जाएगा, क्योंकि महासंग्राम वीडियो का मतलब ये होता है कि लगभग लगभग प्रश्न पीडीएफ में शामिल होते हैं, ठीक है। तो बाकी तैयारी करते रहिए, कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछे। जय हिंद।